यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे, उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे, दोनों हमेशा साथ साथ रहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नाते ि वह दोग código एक दिन है वह दोगां से थोड़ा दूर निकल को और खेलते खेलते उन में से जोग बड़ा बच्चा था दस साल वाला कि गिर गया और जोर-जोर से उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं नहीं दिखा, जिसको कि वो बुला सके help के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी, उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके प्ले में फैक किया, और अप चोटशा बच्चे ने, छेस साल के और तस साल के बच्चे ने उस बाल्टी को पकड़ा हुआ था, खीचता रहा खीचता और तब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्कों बचाना है, जब तक बार मिलें जाए नहीं आरदे ही, आ तक तो ठीक था, जहा तक टो एक जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी, जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीजे होई लेकिन मज़े की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए और जा करके उन्होंने अपने घरवालों को बताया बाकी गाउंवालों को बताया तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउंवालों ने और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी कि वो एक बाल्टी, पानी से भरी हुई वो उठा सके तो इतने बड़े बच्चे को इतनी उपर खीचना तो बहुत दूर की बात है लेकिन एक आदमी था उस गाउं में उसने विश्वास कर लिया उनको सब रहीम चाचा कहते थे उस गाउं के सबसे समझदार मुजर्गों में से एक और सबको लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास में गए और जा करके बोले कि देखो जी हमें तो कुछ समझ आ नहीं रहा आप ही बता दो कि ऐसा कैसे हो सकता है तो उनको हसी आ गई वो बोले कि यार इसमें मैं क्या बता तो रहा है उसने कैसे किया बाल्टी को उठा गर के कुए में फैका उसके दोस ने बाल्टी को पकड़ा उसने रसी को खीचा और अपने दोस को बचा लिया तो आपको पता तो है उसने कैसे किया बच्चा बता तो रहा है इसमें मैं क्या बता हूँ तो सारे गाउँवाले उनकी शकल देख रहा है पिर कुछ देर बाद वो बोले कि सवाल ये नहीं है कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया सवाल ये है कि वो ये क्यूं कर बाया कि उसके अंदर इतनी दाकत कहां से आई और बोले इसका सिर्फ एक जवाब है सिर्फ एक कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया उस टाइम पे उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था उस बच्चे को ये बताने वाला कि तू ये नहीं कर सकता उने कोई नहीं था कोई नहीं यहां तक की वो खुद भी नहीं वो खुद भी नहीं ठाइम है खुद भी नहीं यूण झाल